नमस्ते, आप सबका वेलकम है Simran Ki Rasoi में। आज इस वीडियो में मैं आपको कोई रेसिपी नहीं बताऊंगी। एक मतलब देखिए, आज मैं इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप आलू को कैसे उबालें। अब आप कहेंगे कि कैसे, हम सभी को तो पता ही है कि आलू को हम कैसे उबालें, पर आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि वैसे हम आलू उबालते तो पानी का इस्तेमाल करते हैं, कुकर में पहले पानी डालते हैं फिर आलू डालते हैं। पर आज इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि बिना पानी के आप आलू को कैसे उबालें। देखिए, ये ट्रिक ज़रूर अपनाइएगा, काफ़ी अच्छे से आलू आपके उबल जाएंगे। उसके लिए जितने आपको आलू उबालने हैं उतने ले लीजिए। मैंने यहाँ पर एक किलो लिए हैं मीडियम साइज़ के और पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है। गैस को नहीं जलाना है, गैस को ऑन नहीं करना है, ऐसे ही कुकर को रख दे गैस के ऊपर और इसके अंदर ये आलू डाल देने हैं। आलू डालने के बाद मैंने यहाँ पर एक साफ़ नैपकिन ले लिया है, एक इस तरह से मोटा कपड़ा ले लीजिए। देखिए, एकदम साफ़ लेना है आपको और इसे ना गीला कर लेना है, पूरा अच्छे से गीला कर लेना है और इसे बिल्कुल भी पानी नहीं निकालना है, बस इसे पूरा अच्छे से गीला कर ले और ये आलू के ऊपर रख देना है। इस तरह से पूरे आलू को कवर कर ले, आलू नहीं दिखना चाहिए। अब देखिए, कुकर का ढक्कन इस तरह से दे देंगे और ढक्कन देने के बाद अब हम गैस को जलाएंगे, यानी कि गैस को ऑन करेंगे और इसे हम चार विसल आने तक, यानी कि चार सीटी आने तक आलू को पकाएंगे। अब देखिए, चार सीटी लगभग आ गई है तो ढक्कन को खोल लेना है और अब ये नैपकिन को, यानी कि जो भी आपने कपड़ा रखा है उसे हटा लीजिए। और देखिए आप, आपके आलू उबल कर तैयार है। अब ये जो आपको पानी दिख रहा है, आप सोच रहे होंगे कि मैंने डाला है, बिल्कुल भी मैंने नहीं डाला है। नैपकिन जो हमने गीला करके रखा था, तो जैसे ही नैपकिन हमने रखा था, इसमें जैसे जैसे सीटी बजेगी, यानी कि जैसे जैसे विसल आएगी, तो वो नैपकिन भी पूरा गर्म होगा, तो अपने आप ही उसके नीचे से ये पानी आएगा। मैंने पानी नहीं डाला है, तो ये बिना पानी के आलू आप उबाल कर देखिए, काफ़ी अच्छे बनते हैं। और देखिए, अच्छे से पक भी गए हैं, आर पार आपके ये चाकू यानी कि नाइफ़ भी जा रहा है। तो आप अब इससे पराठे बनाएं, टिक्किया बनाएं, जो भी बनाएं, और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.